मित्रों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका सेल्फी वीडियो के इस खास अंक में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. Selfie video के अंक में आप लोगों को मैं त्वरित कुछ बताने के लिए आ जाता हूं। अचानक से जब भी कुछ हमारे मस्तिष्क में आता है कि कुछ आप लोगों के साथ साझा करना चाहिए, कुछ आप लोगों के साथ विशेष बताना चाहिए, आपको कुछ अचानक से याद आया कि अब बताना है, तो बस इस तरह से मोबाइल कैमरा ऑन करता हूं और आरंभ हो जाता हूं। होलिका दहन पर इस बार कुछ विशेष हम आपको बचाव के रास्ते बताएंगे। होलिका दहन 9 तारीख को एक सूर्यास्त के बाद जब होलिका जलाई जाती है, उस दौरान किसी न किसी रूप में कई दफा कुछ लोग एक नकारात्मक शक्ति के प्रभाव में आ जाते हैं, समझ नहीं पाते हैं और हादसे हो जाते हैं। आपका भोग आगे आता है। कई बार अधकचरा ज्ञान लेकर के लोग आप लोगों के साथ कुछ मजाक कर जाते हैं कि चलिए आप ऐसे कर दीजिएगा, ऐसे कर दीजिएगा। आपने पूछा, उनको गहराई से जानकारी नहीं और वो खेल कर गए आपके साथ। मैं कुछ जानकारी आपको इस प्रकार की दूंगा कि आपके साथ अगर किसी भी तरह से कोई नेगेटिव इंटेंशन के साथ, नकारात्मक सोच और विचार के साथ खेल करने की कोशिश करेगा कि चलो इनके साथ हम खेल कर जाते हैं, कुछ खिला दिया, पिला दिया, आप पर कुछ प्रभाव डाल दिया, तो आपकी रक्षा हो जाएगी। बहुत छोटा सा प्रयोग हम आपको बताएंगे, ज्यादा कुछ नहीं करने की आवश्यकता है। महज 1 से 1.5 मिनट में आपका ये प्रयोग आप तक पहुंच जाएगा। हर किसी के लिए अनिवार्य है। हाँ, माता पिता अपने बच्चों के निमित्त कर सकते हैं, बच्चों को करने की आवश्यकता नहीं है। और यह प्रयोग अपने घर पर ही आपको करना है, आपको कहीं होलिका में जाने की आवश्यकता नहीं है। अक्सर होता है ना कि कुछ शहरों में तो कुछ जगहों पर होलिका जलाई जाएगी, लेकिन हर जगह होलिका दहन नहीं होगा। तो ऐसे लोगों के लिए क्या किया जाए? एक मिट्टी का दिया लेना है और कपूर प्राप्त करना है और पीली सरसों। मिट्टी का दिया, कपूर और पीली सरसों। दिन ढलने के बाद, सूर्यास्त के बाद, आप अपने शहर में सूर्यास्त का समय देख लीजिएगा। सूर्यास्त के बाद इस सामग्री को, मिट्टी का दिया लीजिए, बालकनी में जाइए, कुछ खुला स्थान हो वहां पर दिया रख करके उसमें कपूर जलाइए और थोड़ा सा पीली सरसों और माचिस की तीली से हल्का सा नमक आप डाल दीजिए दिए में। कपूर को फिर डालिए, ऊपर से कपूर फिर डालिए और बालकनी में रख करके मंत्र जपिएगा, मंगल का मंत्र, ओम अंग अंगारकाय नमः। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, ओम अंग अंगारकाय नमः। इस मंत्र का जाप करिएगा और फिर कपूर को जला दीजिएगा। कितनी बार जाप करना है? 7 टाइम्स, 7 बार जाप करने के बाद कपूर जो दिए में रखा है उसके अंदर सामग्री रखी है उसको जला दीजिएगा। अगर आप होलिका दहन में जाते हैं तो आप सीधे इन समस्त सामग्रियों को दिया सहित, दिया भी, दिया सहित होलिका में डाल दीजिएगा। बस इतना सा करिए। हमारी शुभकामनाएं आप लोग के साथ है। एक और खुशखबरी आप लोग को दे दें कि हर रोज रात 10 बजे विद्यार्थियों के लिए मैं काउंसलिंग के निमित्त, उनके करियर काउंसलिंग के निमित्त एक लाइव शो करता हूँ रात 10 बजे से प्रभु कृपा तक, माने 40 मिनट, 50 मिनट, आधा घंटा, एक घंटा, जब तक हमारा मन। तो हर एक विद्यार्थी उस हमारे खास लाइव शो में आ सकता है, हिस्सा बन सकता है, रात 10 बजे AstroFriend Santosh Santoshi YouTube channel पर। तो आज भी आइएगा, ठीक रात 10 बजे, इंतजार करेंगे आपका। विद्यार्थियों के लिए है, बाकियों के लिए नहीं है। सिर्फ कैरियर रिलेटेड क्वेश्चन का आंसर फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना किसी शुल्क के। Thank you, happy Holi, safe Holi के लिए।